Hello students, good morning, happy morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे। Student, first of all many many congratulation, आपने सीएस एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर कर लिया है। Now you are student of CS executive. आप CS Executive के स्टूडेंट हो। अब आपको CS Executive की प्रिपरेशन को बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से करना है और CS Executive को भी क्रैक करके दिखाना है और कुछ ही टाइम में एक बेहतरीन सीएस बन के दिखाना है। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, मैं आपका SPC के अंदर वेलकम करता हूं। Swapnil Patni Classes के अंदर आपका मोस्ट वेलकम स्टूडेंट। मैं आपको अपना introduction दूंगा because it is introduction class. Introduction class में मैं आपको जानूंगा, मैं ये बताऊंगा कि आ, हम कौन सा सब्जेक्ट करेंगे, मैं आपको कौन सा सब्जेक्ट करवाऊंगा and there are so many type of things जो मैं आपके साथ डिस्कशन करना चाहता हूं इस introduction क्लास के अंदर। सो, मेरे प्यारे के प्यारे स्टूडेंट, मेरे ब्रिलियंट स्टूडेंट, मैं आपको सबसे पहले पूरा का पूरा CS Executive का डिस्कशन करता हूं। मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं CS Executive के बारे में। इसके अंदर हमें टोटल कितने सब्जेक्ट को पढ़ना है, CS Executive में क्या होगा क्या नहीं होगा, there are so many type of doubts जो आपके माइंड के अंदर चल रहे हैं, उन सभी डाउट्स को क्लियर करने के लिए I am recording this class. इस introduction क्लास की मैं बात कर रहा हूं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताना चाहूंगा, आपको इस बार दो ग्रुप का सामना करना है। सर ग्रुप, हाँ, एक ग्रुप के अंदर आपको मिलेंगे चार paper, paper first, paper second, paper third and paper fourth. चार पेपर आपको मिलेंगे। सर, सर यानी हमें चार सब्जेक्ट को पढ़ना है। बिल्कुल अनडाउटली आपको चार सब्जेक्ट को पढ़ना है। सर हर पेपर कितने मार्क्स का होगा? रुको जरा, हर पेपर आपका 100 मार्क्स का होगा, 100 नंबर का ईच एंड एवरी पेपर होगा। यानी सर टोटल अगर बात की जाए तो 400 मार्क्स का ये पेपर रहने वाला है। 400 मार्क्स का ग्रुप फर्स्ट जो है वो रहने वाला है। अब सर ये बताओ लाने कितने हैं, कम से कम कितने लाने? देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, हर सब्जेक्ट के अंदर आपको कम से कम 40 मार्क्स तो चाहिए। क्या बात है सर, 40 मार्क्स लिया यानी क्लियर, हमने first group of CS Executive pass कर लिया। रुको, सबर करो, रुको जरा, इसके अंदर टोटल करना एक बार कितने हो गए? हर सब्जेक्ट में 40 40 मार्क्स लेकर आए तो कितने हो गए टोटल? आपने ओवरऑल अभी तक कितना गेन किया? 160, यानी आपने 160 मार्क्स जो है वो आपने गेन कर लिया अभी तक ओवरऑल। बट आपको ओवरऑल एग्रीगेट 50% चाहिए।
हर सब्जेक्ट के अंदर 40% तो चाहिए चाहिए। हाँ सुनो ढंग से, एग्रीगेट 50% चाहिए। यानी सर हमें 400 में से 200 तो लाना जरूरी है, 400 में से 250% तो लाना जरूरी है। इट मींस आपको किसी एक या दो सब्जेक्ट के अंदर रिदम बनानी पड़ेगी। भाई ऐसे तो सारे सब्जेक्ट के अंदर ही रिदम बनाओ, सारे सब्जेक्ट के अंदर एकदम बूस्टेड, एकदम बढ़िया तरीके से। लेकिन कभी-कभी होता है फेवरेट जोन कुछ सब्जेक्ट होते हैं तो उनके अंदर तो इतना ज्यादा स्ट्रांग होने चाहिए आपके, आपको 60 प्लस लाने लाने हैं। सर क्या हम एक सब्जेक्ट में 100 मार्क्स लिए हैं? बिल्कुल ला सकते हो आप, किसी भी एक सब्जेक्ट के अंदर 100 मार्क्स ले आओ, बाकी में 40-40 ले आओ, क्लियर, ग्रुप क्लियर। आ तो यानी कहने का मतलब यह है कि आपको एनी हाउ कैसे भी 200 मार्क्स लाने हैं, ईच सब्जेक्ट में 40 मार्क्स का क्राइटेरिया आपको क्लियर करना है। 40% सब्जेक्ट वाइज, ओवरऑल 50%। सर ये तो ग्रुप फर्स्ट की बात होगी, ग्रुप सेकंड का बताओ हमें। जो आपका ग्रुप सेकंड रहने वाला है ना, उसमें भी आपका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं चार subject, paper 5, paper 6, paper 7 and paper 8, ये चार सब्जेक्ट आपके हैं। ईच एंड एवरी सब्जेक्ट में वापस 100 मार्क्स का पेपर होगा। कम से कम सर कितने लाने हैं? 40 मार्क्स आपको कम से कम लाने हैं ईच एंड एवरी सब्जेक्ट के अंदर। सर ये 40 मार्क्स तो पीछे ही नहीं छोड़ रहे, नहीं छोड़ेंगे, फाइनल तक नहीं छोड़ेंगे, लाना पड़ेगा। <laughs> तो यहां पर आप सोच के देखो, हर सब्जेक्ट में 40 मार्क्स आपको लाने हैं। तो ये आपका क्राइटेरिया रहेगा ग्रुप फर्स्ट, ग्रुप सेकंड। आप चाहो तो दोनों ग्रुप की प्रिपरेशन एक साथ कर सकते हो, आप चाहो तो सिंगल सिंगल ग्रुप्स की भी प्रिपरेशन कर सकते हो, जैसे आप चाहते हो, अपनी कंफर्टेबिलिटी के आधार पर जैसा आपको सही लगता है आप प्रिपरेशन कर सकते हो। ओके सर, तो मैं आपको बताता हूं मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं। हम दोनों मिलकर किस चैप्टर को स्ट्रांग करने वाले हैं। First of all, my name is CA RAHUL KHATRI and student I will teach you paper 5, जिसका नाम होगा corporate and management accounting. And most important thing, this subject is MCQ based. Sir MCQ क्या होता है? एमसीक्यू बोले तो वो बचपन में करते थे ना, ए बी सी डी, बता सही कौन सा <laughs> करते थे ना, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन, उसमें से कोई एक सही सही लगा तो ठीक है, नहीं तो गए भाई ठीक है, जय माता दी लगाओ, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो ये वाला है लगाओ। इसमें ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि अगर आपने गलत किया ना तो आप पे लगेगा जुर्माना, आप पे लगेगी पेनल्टी। सर पेनल्टी क्या होएगी? पेनल्टी आपकी होएगी, घबराओ मत, हर सब्जेक्ट हर एक क्वेश्चन को नेगेटिव करने पर यानी रॉन्ग करने पर 0.25 माइनस हो जाएगा, 0.25 बिल्कुल। यानी कहने का मतलब सर हमने अगर चार क्वेश्चन को गलत करा ना तो एक नंबर माइनस। हाँ बिल्कुल, फोर क्वेश्चंस का आपने गलत रॉन्ग आंसर दे दिया तो एक क्वेश्चन आपका माइनस में चला जाएगा। एमसीक्यू के लिए तो मजा है, but I am telling you इस सब्जेक्ट के अंदर है ना आप इजीली 60 प्लस गेन कर सकते हैं। आप खुद सोच के देखिए, ज्यादा आपको अब सोचने की जरूरत नहीं है। अगर आपको पता है आंसर ए है तो ए पे टिक करो, पूरा एक नंबर मिलेगा। तो एमसीक्यू बेस्ड पेपर रहने वाला है। मैं आपको पेपर नंबर फाइव पढ़ाऊंगा जिसका नाम है corporate and management accounting. इस क्लास को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं for the purpose of introduction. मैं आपको सब्जेक्ट का introduction देने वाला हूं, पूरा का पूरा सब्जेक्ट, इसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ेंगे, किस तरीके से पढ़ेंगे, सारी की सारी बातें, सारा का सारा डिस्कशन मैं आपको इस क्लास के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो आपको अपनी एनर्जी को बूस्ट रखना है, मैं भी अपनी एनर्जी को बूस्ट रखूंगा और हम मिलकर इस सब्जेक्ट को बेहतरीन तरीके से तैयार करके दिखाएंगे। हम ऐसे बनेंगे सर कि हम, हम 60 अबो तो कम से कम लेकर ही आए, क्योंकि आपको पता है दो ग्रुप है, एक दो सब्जेक्ट तो ऐसे होने ही चाहिए जिसमें 60 प्लस आए, क्योंकि 200 का क्राइटेरिया क्लियर करना है ना, 200 का जो क्राइटेरिया है उसे भी तो क्रैक करना है ना। तो this is most most important for you कि आप सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग बनाओ, and this is my responsibility. मैंने आपके लिए एकदम बढ़िया तरीके से एमसीक्यू का बंडल तैयार करा है। इतने एमसीक्यू है, इतने एमसीक्यू है जिसके अंदर आप डूब सकते हो, जिसके अंदर आप फील कर सकते हो। It can be feeled, it can be महसूस। <laughs> तो आप इसे महसूस कर सकते हो, फील कर सकते हो। सर हाँ, आपने एमसीक्यू प्रिपेयर करें? बिल्कुल मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपके लिए एमसीक्यू का बंडल प्रिपेयर करा है जिसके अंदर आपको बुक मिलेगी, आपको काफी सारे एमसीक्यूज उसके अंदर मिलेंगे। Each and every topic, each and every point पर एमसीक्यू को प्रिपेयर किया गया। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, हम हमारे इंस्टीट्यूट आईसीएसआई जिंदाबाद, सबसे पहले भगवान को याद कर लेना चाहिए। CS Executive स्टूडेंट आपको है ना सबसे पहले <laughs> एक बार कर देना चाहिए। तो हमारा जो पेपर नंबर फाइव रहेगा उसके अंदर भी हंड्रेड मार्क्स का होगा, फोर्टी मार्क्स तो लाने हैं, बट ज्यादा लाना है, ठीक है ना। सिक्सटी प्लस तो टारगेट आराम से इजीली, आप चाहो तो हंड्रेड भी गेन कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बताता हूं corporate and management accounting के बारे में। सर बताइए, बताइए हमें इस चैप्टर नंबर फाइव के अंदर, इस, ये जो हमारा पेपर नंबर फाइव है इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा, corporate and management accounting के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले इस सब्जेक्ट को दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर दिया, divided into two part. Okay, first part, part A जिसे बोलेंगे, जिसका नाम है corporate accounting.
Sir corporate accounting, corporate, corporate का मतलब क्या? Corporate का मतलब company. There are so many type of company India के अंदर आपने नाम सुना होगा, रिलायंस, टाटा, इंफोसिस, सोनी, सैमसंग, काफी सारी कंपनीज जो इंडिया के अंदर वर्क कर रही। There are so many type of company, big company, small company, सारी की सारी कंपनी है। इन सभी कंपनीज को करनी पड़ती corporate accounting. Corporate accounting बोले तो there are so many type of rule and regulations. Companies act में काफी सारे रूल्स दे रखे हैं, रेगुलेशंस दे रखे हैं for the purpose of accounting. काफी सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हैं, इंड एएस हैं, काफी सारे IFRS Indian international financial reporting standard, काफी सारे तरीके हैं अकाउंटिंग करने के। आपको काफी सारा नॉलेज मिलेगा। तो आपको उन सभी को ध्यान में रखकर जो अकाउंटिंग करनी है ना, वो है Corporate Accounting. यानी सारी की सारी चीजों को ध्यान रख के हम अकाउंट्स बना रहे हैं कंपनी के। This is what corporate accounting. इसके अलावा जो पार्ट बी रहेगा आपका, उसमें आपको पढ़ना है management Accounting एंड वैल्यूएशन। आपके पास मोबाइल फोन होगा, आपके पास लैपटॉप होगा, आपके पास जिस भी डिवाइस के अंदर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, जिस भी डिवाइस के साथ थ्रू आप मेरे से कनेक्टेड हैं, आपने वो डिवाइस आज से पांच साल पहले परचेज किया था या जितने भी टाइम पहले परचेज किया था, लैपटॉप है तीन साल पहले, एक साल पहले, दो साल पहले, जब भी आपने परचेज किया था उस समय आपकी जेब से एक बड़ी अमाउंट का आउटफ्लो हुआ था। आपने कहा था कि मैंने इसको परचेज करा थर्टी थाउजेंड में, फोर्टी थाउजेंड के अंदर। क्या आज भी मार्केट के अंदर इस चीज की वैल्यू उतनी है? आपका जो फोन है आपके हाथ में, चेक करिए उसे, उस फोन पे, उस फोन की क्वालिटी देखिए, आपने कितना यूज करा है उसको, क्या आज भी उसकी मार्केट के अंदर उतनी ही वैल्यू है क्या जितने में आपने उसे परचेज किया था? नहीं सर, वैल्यू डाउन हो चुकी है। क्यों? Because of use. ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कंपनी के अंदर भी तो काफी सारी एसेट्स होती है ना, काफी सारी टेंजिबल एसेट्स होती है, काफी सारी इनटेंजिबल एसेट्स होती है। इनटेंजिबल एसेट्स बोले तो क्या? जो दिखती नहीं है, इट कैन बी महसूस, जिसे फील किया जा सकता है। <laughs> रुको जरा, आपको आपकी फैमिली में आपके रिलेटिव्स हैं, आपके आसपास के लोग हैं, आपके फ्रेंड जोन के अंदर काफी सारे लोग आपको जानते हैं, आपको पहचानते हैं, आप कुछ करने को बोलते हो तो वो करते हैं। आपके फ्रेंड में आपकी वैल्यू है, गुडविल है। कितने लोग आपको जानते हैं, कितने लोग आपको अच्छी नजर से देखते हैं, कितने रिस्पेक्ट करते हैं आपकी। This is your goodwill. इसकी यानी आप इसे फील कर सकते हो ओनली, महसूस, क्या टच कर सकते हैं, क्या देख सकते हो? नहीं, बट आपके हाथ में फोन है, उसे देख सकते हैं। आपका जो व्हीकल है उसे आप देख सकते हैं, आपके पास कार है, आपके पास बाइक है, आप उसे देख सकते हैं।
तो वो आपकी कौन सी एसेट्स है? टेंजिबल एसेट्स, जिसे देखा जा सकता है। तो वैल्यूएशन तो दोनों टाइप की एसेट्स का किया जाता है। वैल्यूएशन बोले तो क्या, कितने रुपए की है? आज मेरे पास कार है तो कार कितने रुपए की है? मेरे पास टेबल पड़ा है, फर्नीचर पड़ा है, मेरे पास मेरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, एक कंपनी के अंदर there are so many type of fixed assets. कुछ टेंजिबल है, कुछ इंटेंजिबल है, सबकी एक वैल्यू है मार्केट के अंदर। कितनी वैल्यू है, वैल्यूएशन करना यह सिखाया जाएगा आपको। तो सर management Accounting क्या? नहीं नहीं, सुनना पड़ेगा आपको ढंग से, सुनिए, boost your energy. Management Accounting क्या सर? Management Accounting का मतलब होगा, देखिए एक जो मैनेजर होता है ना कंपनी में, मैं आपको आगे वाली क्लास में रिदम बनाऊंगा, कंपनी के मालिक कौन? Equity share holder. Company को मैनेज कौन करता है? Board of directors. Company के मालिक होते हैं इक्विटी शेयर होल्डर, लेकिन मैनेजमेंट का जिम्मा होता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे। एक जो कंपनी का मैनेजर होता है ना, अंदर की बात बता रहा हूं, ढंग से सुन लो। कंपनी का जो मैनेजर होता है ना, उसको काफी सारे डिसीजंस लेने पड़ते हैं। क्या बात कर रहे हो सर, ये तो हमें पता ही नहीं था। आ, <laughs> अपने तक ही रखना, आगे मत शेयर करना। कंपनी में जो मैनेजर होते हैं उनको काफी सारे डिसीजंस लेने पड़ते हैं कंपनी को चलाने के लिए, कंपनी को ग्रोथ करवाने के लिए, कंपनी में प्रॉफिट कराने के लिए ना काफी सारे डिसीजंस लेने पड़ते हैं। उन डिसीजंस को रिकॉर्ड करना, देखो आज के बाद जब भी माइंड में अकाउंटिंग है ना, अकाउंटिंग का मतलब क्या है? किसी चीज को रिकॉर्ड करना, that is accounting. किसी चीज को आप लिख रहे हो, रिकॉर्ड कर रहे हो, अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या कि अगर हम रिकॉर्ड कर रहे हैं मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस को, रुपए पर इफेक्ट, जिसको रुपए पर इफेक्ट आता है, मॉनेटरी ट्रांजैक्शन को अगर हम रिकॉर्ड कर रहे हैं ना, तो this is what financial accounting. Corporate accounting में फाइनेंशियल अकाउंटिंग तो आ गया, साथ साथ में management Accounting. सोचो मैनेजर कंपनी में जो डिसीजन ले रहे हैं ना, उसको भी लिखना पड़ेगा, उसकी भी रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, वो भी बताना पड़ेगा तूने क्या डिसीजन लिया, तूने क्या कंपनी के बारे में सोचा, आगे कैसे काम करेगा, क्या परचेज करेगा, किस सेक्टर को बंद करना, किसको स्टार्ट करना, क्या प्रोडक्ट जोड़ना, क्या प्रोडक्ट हटाना। There are so many type of decisions जो एक मैनेजर को लेने पड़ते हैं। This decision, this decision record करेगा मैनेजर जो है ना, वो रिकॉर्ड करेगा, लिखेगा, management Accounting. तो उसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। तो हम आपके इस पूरे के पूरे ये जो पेपर नंबर 5 है इसके अंदर पढ़ने वाले हैं corporate and management accounting. Subject का नाम क्या है? Paper 5, corporate and management accounting. Companies में कैसे अकाउंटिंग होती है, मैनेजर जो भी डिसीजन लेता है वो कैसे अकाउंटिंग करता है, और कुछ वैल्यूएशन के तरीके देखेंगे। तो इसके अंदर मैं आगे मूव करना चाहता हूं कि हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। First of all I want to tell you one thing, मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट, आपको सुननी है मेरी बात ध्यान से। <laughs> आगे मैं जो बताने जा रहा हूं ना, उससे घबरा मत जाना।
क्योंकि मैं आपको चैप्टर की लिस्ट बताने वाला हूं। चैप्टर की लिस्ट देखोगे कल को ऐसे लगेगा इतने सारे चैप्टर कैसे करेंगे। सर है ना आपके साथ, फिक्र नहीं करना। आपकी सारी के सारी फिक्र, सारी के सारी टेंशन जो है वो मेरे ऊपर आप डाल दीजिए, आपको एक परसेंट भी नहीं सोचना। हम मिलकर इस सब्जेक्ट के अंदर रिदम बनाएंगे, बूम करेंगे और पेपर के अंदर छा जाएंगे। तो इसलिए आपको कोई भी फिक्र नहीं करनी, घबरा मत जाना इतने सारे चैप्टर सर कैसे करेंगे, क्या होगा, कैसे पढ़ने होगा। कुछ चैप्टर तो बहुत छोटे हैं, कुछ चैप्टर की इज्जत बहुत कम है रे, पेपर के अंदर इज्जत बहुत कम है, बहुत कम एमसीक्यू आते हैं, और कुछ की इज्जत बहुत ज्यादा है। करेंगे सारे, लेकिन हम टाइम मैनेजमेंट करके जिस चैप्टर पे ज्यादा फोकस करना चाहिए उसको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देकर करेंगे। और कुछ चैप्टर ऐसे भी हैं जिसके अंदर आपको सिर्फ याद रखने वाली चीजें हैं, जिसको आपको सिर्फ याद रखना पड़ेगा, समझाने वाले इतने कोई पॉइंट्स नहीं है, तो उसको भी आपको याद करना पड़ेगा। But I will provide you, there are so many type of memory techniques, memory techniques MT, uh, MT provide करूंगा मैं आपको। एमटी बोले तो क्या, मेमोरी टेक्निक्स। मेमोरी टेक्निक्स का यूज टॉपिक्स को याद रखने के लिए किया जा सकता है। तो पेपर के अंदर आपके पास काफी सारी मेमोरी टेक्निक्स होगी, आपके पास काफी सारे, अ, एमसीक्यू आपने सॉल्व करे हुए होंगे, पास्ट एग्जामिनेशन एमसीक्यू जो है उसे भी हम सॉल्व कर जाएंगे। आपके सीएस इंस्टीट्यूट, हमारे इंस्टीट्यूट के द्वारा प्रोवाइड किए गए जो एमसीक्यू है हम उसे भी सॉल्व करेंगे, और मैंने जो आपकी एमसीक्यू की बुक बनाई है उसे भी हम सॉल्व करके चलेंगे। तो इससे आपका एक पूरा का पूरा माहौल इस सब्जेक्ट के अंदर तैयार होने वाला है। तो तैयार हो जाइए, मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं अब चैप्टर की लिस्ट। तो सबसे पहले बात करेंगे Corporate Accounting जो 60 मार्क्स के लिए पेपर में आता है। इसके अंदर हमें क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ने हैं, देखिए <laughs> इंश्योरेंस करवा लेना पहले ही। <laughs> देखिए देखिए देखिए, first chapter first introduction of financial accounting, chapter number 2 introduction of corporate accounting, chapter number 3 accounting for share issue, chapter number 4 accounting for debenture, chapter number 5 related aspects of corporate account company accounting, chapter number 6 financial statement interpretation, chapter number 7 consolidation of accounting, chapter number 8 corporate financial reporting. Sir ये तो बढ़ते जा रहे हैं, फिक्र मत करो। Chapter number 9 cash flow statement, chapter number 10 accounting standard, chapter number 11 national and international accounting authorities, और chapter number 12 IFRS international financial reporting standard. इतने सारे चैप्टर सर, <laughs> फिक्र नहीं करनी, बोला है ना, introduction दे रहा हूं सब। <laughs> introduction कि भी क्या क्या पढ़ने को मिलेगा, सारा का सारा introduction है। ओके सर, तो ये आपको मिलेगा Corporate Accounting में पढ़ने के लिए।
तो आप इसे नोट कर लीजिए या आपका जो इंस्टीट्यूट का प्रोवाइड किया गया मॉड्यूल है उसके अंदर आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा इसका इंडेक्स। सारे इंडेक्स के अंदर लिखा हुआ है कि कौन-कौन से चैप्टर को हमें Corporate Accounting में पढ़ना है 60 मार्क्स के लिए और कौन-कौन से चैप्टर को हमें management Accounting and वैल्यूएशन के अंदर पढ़ना है for the purpose of 40 marks. If you want to take the screenshot, undoubtedly you can take it, screenshot ले लीजिए। अगर आपको लिखना है तो नोट करना है, नोट कर लीजिए। अ, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, आपको क्या मेंटेन, क्या क्या चीजें अपने पास मेंटेन करनी है। देखिए, स्टडी को इंटरेस्टिंग बनाएंगे, स्टडी को अपन बूम करेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, first of all I am telling you, आपको, अ, एक कॉपी मेंटेन करनी है, एक रजिस्टर मेंटेन करना है अलग से, ओके। एक आपको मार्कर लेकर आना है, मार्कर आपके पास होगा, नॉर्मली यूज करते हैं हम, ओके। सॉरी, हाईलाइटर लेकर आना है, आपको क्या लेकर आना है, एक हाईलाइटर लेकर आना है। और आपको तीसरा पॉइंट, आपको कुछ कलरफुल पेन जो है वो आप अपने हिसाब से, एडजस्टमेंट के हिसाब से रख लीजिए, क्योंकि मेरा तो ये रहता था कि जब भी मैं डायग्राम वगैरह कुछ बनाता था ना, because जो रजिस्टर मेंटेन करवा रहे हैं इसके अंदर क्या होगा, आपको काफी सारे डायग्राम बनाकर दिए जाएंगे। मैं आपको डायग्राम्स बनवाऊंगा जिसके आपको समझने में, अंडरस्टैंडिंग करने में इजी रहेगा। जहां जहां डायग्राम बन सकते हैं मैं आपका डायग्राम बनवाऊंगा ताकि आपको इजी टू अंडरस्टैंड रहेगा टॉपिक। इस कारण से आई एम टेलिंग यू, आपको पेन मेंटेन करने, कलरफुल जितने भी आप मेंटेन करना चाहें, डायग्राम अच्छा लगेगा तो पढ़ने का भी मन करेगा ना, तो उस टाइप से आपको नोट करना है, ओके। इसके अलावा आपको स्टिकी नोट्स मेंटेन करने हैं। स्टिकी नोट्स, स्टिकी नोट्स वो मार्केट में मिल जाते हैं, कलरफुल होते हैं ना, वो साइड के अंदर, अ, एक्स्ट्रा नोटिंग के लिए चिपका लेते हैं, येलो कलर के, ग्रीन कलर के, आपको जैसा कलर पसंद है वैसा परचेज कर लेना। और जब भी मैं आपको ड्यूरिंग द क्लास बोलूंगा चिट्ठी लगा लो, तो आपको चिट्ठी लगानी है, ठीक है। तो इस टाइप से हम इस सब्जेक्ट को धीरे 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 करते जाएंगे, करते जाएंगे और एक टाइम के बाद इसके अंदर रिदम बनाकर बूस्ट करेंगे। सो स्टूडेंट, मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं नेक्स्ट 40 मार्क्स के लिए होता है management Accounting and valuation for 40 marks. इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है, रुको जरा, सब्र करो, फिक्र मत करना। फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर है overview of cost, second chapter cost accounting record and audit, third budgets, fourth ratio, fifth management reporting, sixth decision making tools, seventh valuation principle and framework, 8 valuation of shares and intangibles, chapter number 9 accounting for share based payment, chapter number 10 method of valuation.
सर आपने तो back to back, back to back काफी सारे चैप्टर्स बता दिए हैं, तो बताना पड़ेगा ना, सारे चैप्टर हैं तो बताना पड़ेगा। If you want to record this you can, आप रिकॉर्ड कर सकते हो मेरे प्यारे स्टूडेंट। आपको इन सभी चैप्टर के अंदर रिदम बनाना है, ये हमें 40 मार्क्स के लिए पढ़ना है management Accounting एंड वैल्यूएशन के अंदर। <laughs> सो, ये सारा का सारा पेपर 5 के अंदर आपका रहेगा, जिसमें 100 नंबर का पेपर होगा, एमसीक्यू बेस, 40 मार्क्स तो लाने हैं, बट इजीली 60 प्लस हम इजीली गेन कर जाएँगे। उस चीज की आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी हेडेक है। आपको बस पढ़ाई पे फोकस करना है। You have to study. जैसा मैं बता रहा हूं, जिस तरीके से मैं बता रहा हूं, आपको चलते जाना है, चलते जाना है, एंड अनडाउटली आप इजीली इसके अंदर 100 मार्क्स, अगर आप बढ़िया तरीके से प्रिपरेशन करते हो ना, तो 100 मार्क्स भी गेन कर सकते हो। और अगर आप इस मोमेंट, इस यानी इस चीज को अचीव करते हो ना, तो अनडाउटली मेरे लिए बहुत ही एक जिंदगी का, मेरी लाइफ का बहुत ही अच्छा पल होगा, बिकॉज आप जब तरक्की करोगे ना तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। तो बात करते हैं अब इनमें से कौन-कौन से चैप्टर प्रैक्टिकल रहेंगे, कौन-कौन से चैप्टर क्या रहेंगे, मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए, मैं सबसे पहले आता हूं यहां पर जो आपका है Corporate Accounting। Corporate Accounting के अंदर गिव मी, uh, वन सेकेंड, मैं पेन स्टार्ट कर लेता हूं। तो अब देखिए चैप्टर नंबर थर्ड जो है अकाउंटिंग फॉर शेयर इश्यू, ये आपका रहेगा प्रैक्टिकल। तो इस पे लिख सकते हो आप पी। आपकी अगर, अ, इंस्टीट्यूट की आपके पास बुक है, आईसीएसआई इंस्टीट्यूट के द्वारा प्रोवाइड की गई मॉड्यूल आपके पास है, तो उसमें जो इंडेक्स दे रखा है उसमें नोटिंग कर लीजिए, ये आपका प्रैक्टिकल बेस रहेगा। अकाउंटिंग फॉर डिबेंचर, ये भी आपका प्रैक्टिकल बेस रहेगा। Okay sir, consolidation of accounts, ये भी आपका प्रैक्टिकल बेस रहेगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये भी आपका प्रैक्टिकल बेस रहेगा। एक्चुअली स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहूंगा, पेपर जो है ना वो प्रैक्टिकल एंड थ्योरी दोनों का मिक्सअप आता है। पता है आपको ये चीज? सर नहीं, आपने बताई। प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों का मिक्स्ड आता है। 60-40 का रेशियो चलता है नॉर्मली, यानी 60 मार्क्स की थियोरी आती है, क्योंकि एज यू नो सीएस के आप स्टूडेंट हो तो सीएस के अंदर आपको थियोरी बेस काफी पोर्शन करवाया जाता है। रूल्स एंड रेगुलेशंस जो है ना वो आपको अच्छी तरह पता होने चाहिए। रूल क्या है, कौन सी सेक्शन क्या बोलती है, क्या रूल लग रहा है, क्या रेगुलेशन है, क्या केस लॉ आया, ये सब चीजें, there are so many type of thing जो आपको पता होनी चाहिए अच्छी तरीके से।
सो प्रैक्टिकल आपका आता है 40 मार्क्स का, 35 टू 40 मार्क्स के प्रैक्टिकल रहते हैं, और जिसमें से, अ, अकाउंटिंग फॉर शेयर इश्यू हो गया, डिबेंचर हो गया, इनमें से काफी क्वेश्चन आते हैं। अकाउंटिंग फॉर शेयर इश्यू जो चैप्टर है ना, इसमें से अकेले में से 10 टू 12 मार्क्स का, 10 से 12 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एमसीक्यू। ठीक है, देखिए लास्ट के जो तीन चैप्टर है ना, चैप्टर नंबर 10, 11 और 12, ये चैप्टर आपके ऐसे हैं जिसके अंदर आपको याद करने वाले पॉइंट्स ज्यादा हैं, समझाने की जगह याद करने वाले पॉइंट हैं। अब जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फर्स्ट का नाम ये है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेकंड का नाम ये है, तो अब इसमें मैं आपको समझाऊं, समझा तो सकता नहीं हूं, आपको सिर्फ याद करना है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फर्स्ट ये है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेकंड का नाम ये है, आपको पता होना चाहिए कैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इश्यू किए जाते हैं, कैसे क्या होता है, क्या होता है, ये सारी की सारी चीजें याद रखने वाली है। तो ये आपको सारे के सारे टॉपिक जो है याद रखने, but I will provide you there so many type of memory techniques. आपको काफी सारी जहाँ मेमोरी टेक्निक का तड़का लगेगा ना वहाँ लगाएँगे, और आपको सही तरीके से यह भी याद करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी। मैं आपको बढ़िया तरीके से इसको भी याद करवाऊँगा। चैप्टर नंबर 10, 11, 12 जो है इसका भी मैं आपको introduction जो है वो प्रोवाइड करूँगा और आपको इसके अंदर भी बूम मिल जाएगा। और आपको मैंने प्रैक्टिकल चैप्टर बता दिए, बाकी चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है। चैप्टर नंबर 1 और 2 जो introduction of financial accounting है, introduction of corporate accounting है, इसके अंदर से इतने क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, इसमें इतने क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछे जाते हैं, कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम जो class first, this is introduction class, मैंने आपको ओनली introduction दिया है सब्जेक्ट का। जो क्लास नंबर फर्स्ट रहेगी उसके अंदर मैं आपके साथ डिस्कशन करूँगा सबसे पहले चैप्टर नंबर थर्ड, जिसका नाम है अकाउंटिंग फॉर शेयर इशू। इसमें टाइम लगेगा, इसको अच्छी तरीके से करेंगे, इससे रिलेटेड एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। क्लास के अंदर ही आपकी सारी की सारी प्रिपरेशन हो जाएगी स्टूडेंट, आपको किसी भी प्रकार की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आपको पूरा का पूरा नॉलेज का एक बंच मिलेगा जिसके अंदर आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एक बार फिर मैं आपको बोलता हूँ, SPC के अंदर आपका बहुत बहुत वेलकम, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडेंट। आप हमारे साथ जुड़िए और क्लासेस को लीजिए जिससे आप स्टडी के अंदर बूम कर पाए। मेरे साथ जुड़िए क्लास नंबर फर्स्ट में, लेक्चर नंबर फर्स्ट में, जिसमें मैं स्टार्ट करने वाला हूँ अकाउंटिंग फॉर शेयर इशू। जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है उनको हम पहले करके बूस्ट करेंगे और जो चीजें बताई है उनको रखना अपने पास ताकि स्टडी में आपको भी इंटरेस्ट आए। मिलते हैं लेक्चर नंबर फर्स्ट के अंदर, तब तक हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बिंदास लाइफ को एंजॉय करते रहिए।